यही दसा हुआ था बलिया में अभी मानने बड़े भाई बहुन सींगे साथ किसी भी चीज का एक हद होता है वो आदवी अपना परिवार अपना सब कुछ छोड़के अपना समराज छोड़के सिरिफ आपका प्यार पाने के लिए कोई कलकार आता है और आप सब को इतना भी धोड़ा से भी ध्यान नहीं बाई ये किसले ही तमारा अभी दर से उस लड़की के सर फट गया कोई कलकार आता है आप लोग के बीच में तो आप लोगो थोड़ा भी तमीज नहीं है किसी कभी यार कारिकरम होता है आपसे अम प्यार करते ही छिलेम आपके पास आते हैं इस का KK वमप लोग एक हुन साहके जाशनी आदि यार जा communist एडर्रमा बना कर अदिए यह आ हुआ है तालियां बजा देजिए जुर्दार तालियां बजाएए जुर्दार तालियां और ये आप सभी का मुभबत है प्यार है ये क्या कहते हैं आप लोग ये कौन है साथ में यार ये ड्रमा बनाते हैं क्या ये किसने ही तमारा अभी दर से उस लड़की का सर फट गया कोई कलकार आता है आप लोग के बीच में तो आप लोगो थोड़ा भी तमीज नहीं है किसी कभी ये कारिकरम होता है आप से हम प्यार करते हैं इसलिए हम आपके पास आते हैं नहीं तो हमें भी अपने घर में सुरचित बैठना आता है हम लोग सिनेमा करके भी दो पैसे कमा लेते हैं गाना का के भी दो पैसे कमा लेते हैं इटा मार देने से कि आपके नस्दिक से लाएगा कोई उसको देखी बेंडिस कराई कि अगर ततकाल में कुछ है तो देखी तो देखी तो बहुत जादा लगा उसको अस्टिक लेजाई क्या बत तर्मीजिये लिए कलकार प्यार करने की चीज़ होता है अभी situation में कोई कैसे गाना गाएगा थोड़ा सा ग्यान आपको पता है इस कारिकरम को कराने में कितना मुश्किल हुआ है और ये कारिकरम मुखिया अपने लिए नहीं करा है आप सब के प्यार के लिए करा है ताकि आप फेश तु फेश देख सको कि शारी को सुन सको और मैं भी उस्वी के लिए आएऑ ताकि मैं आपका मनुरेंजल कर रहा हूँ आप सबसी प्यार करके आओं आपका प्यार दी कऱ़जाए ऐसे नहीं मैं इस कारिकरम को करने के लिए धोर असुस होया नहीं ताकि किसिका नुकसान भी नहीं हो और मैं आप सब का है तो कि टाइम नहीं होता है, कैसे कैसे टाइम निकाल कर आप सब कहा सिरवाद लेने हम आते हैं, और आप लोग इस टाइब की, आप सब नहीं कर रहे हैं, कोई एक ही कर रहा है, लेकि एक आद्मी पुरे फंसन को बिगार कर छोड़ देगा, तो जो भी एक पर रहा है, मैं आप से रिक्रिष्ट कर रहा हूँ, कि आपके घर में भी कभी थंसन होगा, अभी किसी बेटी के बाग बनो बढ़े आपके दरवाजे पर भी बनाताएगी, अगर उस समय ऐसी हरकत हुई, तो आपको कैसा लगेगा, आपको क्या गुज़ेगी आप ना बतादो मुझे, उस बच क्या कोई गाएगा, परिसासन से निवेदर हैं कि इधर बहुत सारे आसारामबापू के चेले खड़े हैं, इन लोगों को थोड़ा सा बढ़ियां से बहुता करिए, दोचारी लोग हैं जिनको बहुत ज़्यादा चरदी हैं, क्या तरीका है यार, यह तो अब लोग मजाग बना आएसे आप लोग करोगे न, तो सच कह रहा हूं मैं, कि कोई भी आटिस्ट, कोई भी कलाकार कहीं कारकरम करने अब नहीं जाएगा, यही दसा हुआ था बलिया में अभी, मानिये बड़े भाई पहुन सींके साथ, किसी भी चीज का एक हद होता है, वो आदवी अपना परिवार, अपना सब कुछ छोड़ के, अपना समराज छोड़ के, सिरिफ आपका प्यार पाने के लिए कोई कलाकार आता है, और आप सब को इतना भी धोणा से भी ध्यान नहीं बाई, आप किसी के फंसन को एक पत्थर स भी गार दोगे, मनुरंजन अलग होती है, अगर आपको ज़्यादा ही चर्वी है, तो आप एक पर आओ मेरे से लड़ो, चाहे किसी से भी लड़ो, इतने सारे बामसर है, हम यहाँ लड़ने नहीं आए, हम आप सब से प्यार करने आए है, और हम भी यही पिछा रखते हैं, कि आप भी हमें उतना ही प्यार करें, आपके प्यार से हम बड़ा हुआ है, चाहे दुनिया का कोई भी गलगार, आपके प्यार से बड़ा होता है, और आप लोग बताईए, सांती पुरुबग अगर बैठ कर देख लेंगे, तो मैं भी एक दिल गंटे में निकल जाओगा, लेकि अगा ऐसे करेंगे तो पांच मिलट में लेगा मुझे निकलने में, मैं निकल जाओगा, और आपको क्या मिलेगा उससे, कि खेसारी को देख लिए, लेकि खेसारी का दिल सिर्फ आपको दिखाना नहीं, मैं आच आता हूँ, आप सब के बीच बाला हो, तो मैं कुछ क करके जाओ, कुछ गा के जाओ, कुछ नाचू, कुछ बोलो, कुछ कहो, आपका सुनू, मत करिये पिलीच, चाहे ऐसे इधर के लोग हो, या इधर के लोग हो, चाहे इधर के लोग हो, चाहे कि इधर के लोग हो, आपको अच्छा नहीं लग रहा है, आपको खेसारी पसंद तो बुलाने गेते हैं तुमको नहीं न अगर सारी पसंद निए तो हम बुलाने नहीं गेते अपके एक मुख्या एक पंचाय। एक पंचायच का मुख्या आया जीतने इतने विवस्ता करने में कम से कम और सारी को बूलाने में 50,00 रुप्य का घर्चा होगा और तुम्हारी आउकाद 50 रुपे की नहीं होगी जो धेला चलाया होगा एक आदमी आपके प्यार के लिए इतना परिश्रम करके खेसारी के बुलाया इतना सरा इस्टेज, साउंड, लाइट, बेमस्था, परमीसन, उस आदमी से पुछो उस आदमी की दसा क्या होगी जो आदमी एक खेसारी को भुलाने में दो महीने से इस्टगल कर रहा है और आपका छोता सा धेला ये दो महीने के परिश्रम को बरबाद करके चला जाएगा इतना ग्यान नहीं है पढ़े लिखो ना अन्ने सेनपे में जी रहे हो गया किसी चीज़ की हज होती है और वही परसासन अगर दो चार लाठी मार देगा तर लोग कहेंगे जिखेसारी के कारिकरा में परसासन ने लाठी बजाया पबलीक पे नहीं यह सारी पबलीक बुरी नहीं है इसमें से कुछ लोग ऐसे है जिनको चीज़े अच्छी नहीं लगती आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं तो यार आपको नहीं दिखाई देने सिर्फ जितना लोगों दिखाई दे रहता हो कि यह खोब देगा उता हो ते आनहर बढ़िस त पढ़कि का इतना सरफटाए है इस सिचुएसे में कौन कला कार गाएगा आप पताइए आपको नहीं दिखाई दे रहा है कुछ हो रहा है कि एक बार बोल दो ना जार में हर जगे तो घुमी रहा हूं इधर भी जा रहा हूं इधर भी जा रहा हूं अब 24 मंट उनिया रही है हालो लगता है कि सारी भी या सब कोई अब समझ चुका है लेकिन कुछ लोग नहीं समझे जो यह हरकत किया है लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि यहां के पबल्ल के ऐसा बात नहीं है बहुत सांती से प्रोग्राम करवाती है सांती के दान भी देती है लेकिन कुछ लोग उसी में से खिल ख्राब करने भी लगे रहते हैं अब इसको बिलम नहीं करते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं वो गई लग्येरियं तव इसली इसली is प्योंत्ति कि कि